हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग का यहाँ से जो कि मैच नंबर चौबीस खेला जाएगा, मतलब कि मैच नंबर चौबीस खेला जाएगा इस्लामाबाद यूनाइटेड वर्सेस मुल्तान सुल्तान के बीच में। तो ऐसे में दोनों टीम इस टाइम कहाँ पे पॉइंट्स टेबल पे है, head to head venue record क्या कुछ रखती है, खिलाड़ी क्या कुछ करके आ रहे हैं, रिसेंट फॉर्म क्या कुछ रखते हैं, बाकी की बातें वीडियो में हम लोग फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting time video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को यहाँ से मैं पॉइंट टेबल दिखाता चलूँ तो इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम देखोगे सात मुकाबले खेलकर पांच मुकाबले जीती है, दो मुकाबले इनकी टीम ने हारी है। मुल्तान सुल्तान की टीम ने भी सात मुकाबले खेलकर तीन मुकाबले जीती है, मतलब चार मुकाबले जीती है, तीन मुकाबले हारी है। तो दोनों टीम क्वालिफाई करने के चांसेज है, ठीक है, देखा जाएगा। लेकिन टॉप पे कौन टीम समाप्त कर रही है, क्योंकि आप लोगों को मालूम है पीएसएल ये मतलब अस्सी परसेंट मुकाबले हो चुके हैं, समाप्त होने वाला है। तो देखा जाएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा कि कौन सी टीम मुकाबला जीतने वाली। बाकी telegram के चैनल पे आ जाना, अगर आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो बहुत कुछ मिस कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, लिंक वर्क ना करे तो Cric two five eight zero हमेशा की तरह सर्च करके आ सकते हो। चार नवंबर का पिंड मैसेज होगा, एक बार देख जरूर लेना, ठीक है। आफ्टर टॉस आप लोगों को यहाँ पे मैं टीम वगैरह प्रोवाइड करा देता हूँ। अब यही देख लो जो कल का इंटरनेशनल मुकाबला खेला गया था इंग्लैंड और बांग्लादेश का, अल्ट्रा क्लीन स्वीप हुआ था। आप लोगों को जो टीम मैंने दी थी सेम टीम से मैं खुद भी प्ले करता हूँ। अल्ट्रा क्लीन स्वीप हुआ था, कौन सी एप्लीकेशन पे खेलता हूँ, कहाँ पे मेरा इन्वेस्टमेंट रहता है, विड्रॉल वगैरह तुरंत इंस्टेंट मिल जाता है। वीडियो में भी आप लोगों को बता दूंगा, बस वीडियो को आप लोग दिल थाम के आराम से देखते रहिए। चलिए वीडियो को हम लोग फाइनली यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और हाँ बताता चलूँ, आज दो मुकाबले खेले जाएंगे, डबल हीडर का ये दूसरा मुकाबला है। आज डबल हीडर मुकाबले खेले जाएंगे, प्लस डब्ल्यू पी एल भी चल रहा है, वुमेन्स प्रीमियर लीग, उसकी भी वीडियो आप लोगों को ऑलरेडी मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो जिसको देखना है चेक कर सकते हो। सात मार्च को सात बज के तीस मिनट पे आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा, जो कि रावलपिंडी क्रिकेट ग्राउंड पे खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो यहाँ पे ना आप लोग एक मतलब बैटिंग सरफेस मान के चल सकते हो, बैट्समैन आप लोगों को अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। वहीं जैसे हाफ के ओवर होते हैं ना, वहां पे आप लोगों को पेसर्स जो होते हैं फास्ट बॉलर, वो अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं। और सेकेंड इनिंग में या फिर मिडिल ओवर में आप लोगों को स्पिनर भी यहाँ पे गेम में आते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। ओवरऑल देखो सबको यहाँ पे बैलेंस्ड पिच मान के चल सकते हो, बैट्समैन बॉलर सब यहाँ पे ठीक ठाक कर सकते हैं। हेड टू हेड में बारह मुकाबले खेले गए हैं, इस्लामाबाद की टीम ने पांच, वहीं देखोगे मुल्तान की टीम ने सात मुकाबले को वोन किया है। इस ग्राउंड पे ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड है, ग्यारह मुकाबले खेल के मात्र तीन ही मुकाबले बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने वोन किया है, चेज करने वाली टीम ने आठ मुकाबले को वोन किया है। तो टॉस जीतिए, चेज कीजिए, मुकाबला जीत लीजिए, सिंपल सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे रहने वाला है। एवरेज जो कि फर्स्ट इनिंग स्कोर है एक सौ सत्तर रन है, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो बैटिंग करने के लिए बहुत अच्छी सरफेस रहने वाली है। इस्लामाबाद यूनाइटेड का दो सौ चार रन सात विकेट के नुकसान, सॉरी दो सौ चार रन चार विकेट के नुकसान पे हाईएस्ट स्कोर है, और इन्हीं लोगों का इक्यानवे रन सात विकेट के नुकसान पे इस्लामाबाद यूनाइटेड का ही लोएस्ट स्कोर है। स्कोरिंग पैटर्न पे नजर डालते हैं, एक सौ पचास के अंदर दो बार स्कोरिंग हुई है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में भी दो बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में चार बार, बाकी एक सौ नब्बे से ज्यादा यहाँ पे तीन बार स्कोरिंग हुई है। जहां तक मुझको लगता है ना, I think first bat करने वाली टीम एक सौ सत्तर से लेकर एक सौ नब्बे डेफिनेटली यहाँ पे बनानी चाहिए, नहीं तो फिर देखो यहाँ पे डिफेंड करना काफ़ी मुश्किल होता है, जो कि हम लोग पिछले पांच मुकाबले के बेस पे यहाँ पे समझा जाएगा। तो देखिए कराची क्वेटा का मुकाबला खेला गया था, कराची की टीम एक सौ चौंसठ रन बनाई थी छह विकेट के नुकसान पे, जो कि चेज हो गया था, ठीक है। और क्वेटा ने इसको चेज कर लिया था, जहां पे पेसर्स को आठ विकेट वहीं स्पिनर्स को तीन विकेट मिले थे। एक और मुकाबले क्वेटा और इस्लामाबाद के बीच में खेला गया था, क्वेटा की टीम एक सौ उनासी बनाई थी और ये भी भाई देखो चेज हो गया था, ठीक है, इस्लामाबाद द्वारा, जहां पे पेसर्स को ग्यारह विकेट स्पिनर्स को मात्र तीन विकेट मिला था। इसके बाद एक और मुकाबला देखिएगा, कराची की टीम दो सौ एक रन बनाई थी और ये भी चेज हो गया था इस्लामाबाद यूनाइटेड द्वारा, दो सौ चार रन बना दी थी इनकी टीम ने, जहां पे सात विकेट पेसर्स को और मात्र एक ही विकेट स्पिन बॉलर निकाल पाया था। एक और मुकाबला पेशवार और कराची का देखिएगा, जहां पे एक सौ सत्तानवे बना था पेशवार द्वारा और कराची ये टीम कराची, कराची की टीम चेज नहीं कर पाई थी, मात्र एक सौ तिहत्तर बनाई थी और चौबीस रनों से पेशवार की टीम ने इस मुकाबले को वॉन कर लिया था, जहां पे पेसर्स को दस विकेट वहीं स्पिनर्स को भी तीन विकेट मिला था। अब देखो ओवरऑल क्या हुआ है, पिछले चार मुकाबले जो कि इस ग्राउंड पे खेले गए हैं। एक और डोमेस्टिक का मुकाबला आप ये देखना चाहो तो देख सकते हो, चेजिंग करने वाली टीम ने यहाँ पे वोन किया, लेकिन बहरहाल हम लोग पीएसएल पे जरा सा ध्यान देते हैं। यहाँ पे देखिए चेज करने वाली टीम ने वोन किया, यहाँ पे भी चेज करने वाली टीम ने वोन किया और यहाँ पे भी चेज करने वाली टीम ने वोन किया। मतलब पिछले चार मुकाबले में से तीन मुकाबले चेजिंग करने वाली साइड ने ही वोन किया है। और जो कि मैं आप लोगों को यहाँ पर रिकॉर्ड बता रहा हूँ, चेजिंग करने वाली साइड को यहाँ पे बेनिफिट मिलने वाला है। तो सिंपल से आपका एक डाउट तो क्लियर हो गया कि जो टीम चेज करे उसको थोड़ा सा आप लोग मतलब फेवर में करके अपनी टीम बना सकते हैं, क्योंकि देखो फैंटेसी लॉजिक और स्किल्स के बेस पे खेला जाता है, लक फैक्टर भी काम करता है, लेकिन लक कभी कदार ही काम करता है। और अगर आप स्किल्स के बेस पे खेलोगे ना तो नाइन्टी परसेंट आपकी टीम हमेशा मतलब प्रॉफिट में ही आप लोगों को रखेगी। और उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात जो कि मैंने ऑब्जर्व किया है, अब यहाँ पे देखोगे ना तो दो सौ एक भी चेज हो गया, तो अब ऐसा नहीं कर सकते हैं दो सौ का भी आंकड़ा यहाँ पे सेफ रहने वाला है। लेकिन देखो एक सौ अस्सी प्लस अगर बन बना देती है फर्स्ट बैट करने वाली टीम तो हो सकता है ये बचाया जा सके। बाकी देखो टीम एक सौ अस्सी बनाना मतलब टी ट्वेंटी के हिसाब से बैट्समैन तो अपना काम कर देंगे, अब बाकी का काम बॉलर्स को, बॉलर्स किस प्रकार डिफेंड करते हैं, ठीक है। प्लस मुल्तान की बॉलिंग बहुत मजबूत है, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि एक सौ साठ एक सौ सत्तर बना के इसको डिफेंड कर लिया जाए, ये बहुत मुश्किल काम होने वाला है। एक सौ अस्सी पचासी बनाइएगा, ये हो सकता है डिफेंड हो जाए, लेकिन एक सौ साठ एक सौ सत्तर रेयर कंडीशन में ही डिफेंड हो सकता है। तो उम्मीद है जो चीज़ें मैंने आप लोगों को लॉजिक वाइज यहाँ पे बताई आप समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। नीचे आते हैं, बात करते हैं इस्लामाबाद यूनाइटेड की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो इनके तरफ से देखिएगा रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ आप लोगों को एलेक्स हेल्स पिछले मुकाबले में ओपनिंग किए थे, because रजी वंडर डूसन बाहर चले गए थे। गुरबाज का खाता नहीं खुला था और लेकिन अच्छे खिलाड़ी हैं, टैलेंटेड खिलाड़ी हैं। एलेक्स हेल्स भी देखिएगा कुछ खासा कर नहीं पाए थे, मात्र बारह का स्कोर कर पाए थे। कॉलिन मुनरो जिन्होंने पिछले मुकाबले में तिरसठ का स्कोर किए थे, अपने टीम के वाइस कैप्टन भी थे, बहुत अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस दिया था। बहुत कम लोग अपनी टीम में बतौर खिलाड़ी ही इनको ड्रॉप कर रहे थे उससे पहले दो मुकाबले में, because ये फ्लॉप हो गए थे। अब देखो शादाब खान यहाँ पे अगेन टू डाउन खेलने आए थे, पिछले साल ना शादाब खान बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे थे, लेकिन इस साल ना इनका पहले फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ हो चुका है। वर्ल्ड कप में अच्छा फॉर्म था और उसके बाद ये अपना बैटिंग क्रम ऊपर नीचे कर लेते हैं, लेकिन फिर भी देखो सी वी सी बनाया जा सकता है क्योंकि एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी है। आठ रनों के स्कोर किए थे, खैर बॉलिंग से कुछ खासा कर नहीं पाए थे। आसिफ अली टोटली फ्लॉप है अभी तक, एक बयालीस रनों की पारी छोड़ दी जाए, बाकी एक उनतीस का स्टार्ट भी मिला था। अब इनको आप तब ट्राई करना जब लगता है इस्लामाबाद का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा। तो ग्रैंड लीग में देख सकते हो आजम खान का भी बैटिंग क्रम नीचे रहने वाला है। वैसे जब जब बैटिंग आती है आजम खान स्कोर कर देते हैं, क्योंकि देखोगे ऊपर से गुरबाज फ्लॉप थे, एलेक्स हेल्स फ्लॉप थे, शादाब खान भी फ्लॉप थे, आसिफ अली भी फ्लॉप थे, तो चार बैट्समैन फ्लॉप थे, तो आजम खान को गेंदें मिली थी तो इन्होंने पैंतीस का स्कोर किया था। उसके बाद देखिए फहीम अशरफ को भी बॉलें खेलने को मिली थी तो उनतालीस का स्कोर किया था, बॉलिंग से भी इनको दो विकेट मिल गई थी। मुबस्सिर खान पांच रनों का स्कोर किया था, बॉलिंग से खैर विकेटलेस चले गए थे। रूमन राइस एक एक विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। हसन अली देखिएगा पिछले मुकाबले में कोई विकेट नहीं मिला है, उससे पहले देखिएगा तीन तीन विकेट भी निकाले हुए हैं दो बार, बाकी एक एक विकेट ये निकाल देते हैं। फजल हक फारूकी की वापसी हुई थी, तीन विकेट इनको मिला था। टॉम कुरन को बाहर किया गया था, I think गलत डिसीजन था, टॉम कुरन को बाहर नहीं करना चाहिए था, क्योंकि देखोगे टॉम कुरन का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। रजी वंडर डूसन का भी यहाँ तक स्टार्टिंग में अच्छा फॉर्म था, लेकिन लास्ट के तीन मुकाबले इनके खराब गए। बाकी जितने भी खिलाड़ी आप लोगों को यहाँ से बेंच पे दिख रहे हैं, आप चाहो तो सबका यहाँ से रिकॉर्ड देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। अब पिछले मुकाबले के बेस पे आप लोगों को जो बॉलर्स अच्छी खासी ओवर करता हुआ दिख सकता है, ये सेक्शन में अपनी वीडियो में स्पेशली जान, जान से ऐड करता हूँ, क्योंकि देखो फैंटेसी खेलने का मतलब अगर टी ट्वेंटी खेलते हो आप लोगों को ऐसे बॉलर्स रखने पड़ते हैं टीम में जो कि अपने कोटे कंप्लीट करें। अगर मान लो कोई आप ऐसा बॉलर ले लेते हो जो कि अपने ओवर ही ना डाले तो क्या सेंस बनता है। तो इस वजह से अब विकेट मिले ना मिले, जो कि चार ओवर या अच्छी खासी ओवर डाल सकते हो, उसमें आप लोग हसन अली, फहीम अशरफ, शादाब खान, फजल हक फारूकी और रूमान रईस, देखो वैसे तो प्रॉपर पांच ही बॉलर इनके तरफ से, लेकिन छठे विकल्प के तौर पर आप लोगों को मुबस्सिर खान भी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं दूसरी जो कि मुल्तान की टीम है। मुझको तो लग रहा है यही टीम टीम वोन करने वाली है, आपको क्या लगता है आप लोग कमेंट करके अपनी राय बता सकते हो। देखो इनके तरफ से शान मसूद के साथ मोहम्मद रिजवान आप लोगों को ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। शान मसूद डिसेंट सा स्कोर करते हुए आ रहे हैं, देखते चलना आप लोग, और रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। मोहम्मद रिजवान मतलब इस सीजन के सबसे ज़्यादा रन इन्होंने ही बनाए हैं, मतलब हाईएस्ट रन गेटिंग में इनका नंबर एक पे नाम आ रहा है। अभी तक फ्लॉप ही नहीं हुआ बंदा, पिछले मुकाबले में भी तीस का स्कोर करके आए रहे। रोली रोसो बारह का स्कोर इन्होंने किया था, रेली रोसो ने। उससे पहले इनका फॉर्म ठीक ठाक है, फॉर्म अच्छा है रेली रोसो का। बाकी किलर मिलर की बात करते हैं, पिछले दो मुकाबले से कुछ खा, खासा कर नहीं पाए। वैसे इनके बैटिंग क्रम को भी लेकर कंफ्यूजन बनी रहती है, because देखो कैरोन पोलार्ड पिछले मुकाबले में खेले थे और कभी कैरोन पोलार्ड ऊपर आते हैं, कभी डेविड मिलर ऊपर आ जाते हैं, तो इन लोगों का थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, ठीक है। उनतालीस का स्कोर किए थे बहरहाल, और बॉलिंग से दो विकेट इनको मिला था। खुशदिल शाह दस का स्कोर किया था, बॉलिंग से विकेटलेस चले गए थे। अनवर अली पिछले मुकाबले में दो विकेट निकाले, तो उससे पहले भी एक विकेट निकाले। उस्मा मीर पिछले दो मुकाबले से इनको कोई विकेट नहीं मिला है। अब देखो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता चलूं, उस्मा मीर पिछले मुकाबले में वन डाउन खेले थे, लेकिन इनको ना मतलब गेंदे थोड़ा सा नाइट वॉचमैन का काम करने के लिए ऊपर भेजा गया था, because ये नीचे ही खेलते हैं, तो नीचे ही नाम मानना आप लोग इनका। पिछले दो मुकाबले से विकेटलेस गए, लेकिन स्टार्टिंग में आप इनका फॉर्म देखो बहुत अच्छा, हर मुकाबले में विकेट चटकाते हुए आ रहे हैं।
इंसाउल्लाह, जैसे कि मतलब मोहम्मद रिजवान रन गेटिंग के मामले में नंबर एक पे है, इंसाउल्लाह बॉलिंग निकालने के मामले में नंबर एक पे है। तो इंसाउल्लाह माशाअल्लाह बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस अभी तक आया हुआ है। अब्बास आफरीदी का भी परफॉर्मेंस अच्छा था, पिछले मुकाबले में दो विकेट निकाले। शमीन गुल की बात करते हैं तो पिछले मुकाबले में एक विकेट इनको मिला। अब देखो इनके तरफ से ना बैट्समैन बॉलर सब मतलब इनके टीम के तरफ से अच्छे हैं। अब जैसे कि ये टॉप थ्री जो बॉलर हो गए हैं यहाँ से आप लोग देखो इनके तरफ से ये जो तीन बॉलर है ना मुझको बहुत ही इंप्रेसिव लग रहे हैं। उस्मान मीर हो गए, इंशाउल्लाह और अब्बास आफरीदी। बाकी इनके पास देखो मोहम्मद रिजवान है, रेली रोसो है, डेविड मिलर, कैरन पोलार्ड जैसे हार्ड हिटर बैट्समैन भी है। तो इनकी टीम वेल बैलेंस टीम लग रही है और मुझको लगता है कि टाइटल वोन कर सकती है। अब देखो जैसे कि बॉलर्स देखोगे ना, एक पल को तो बैट्समैन देखोगे तो चारों इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं, लेकिन बॉलर देखिएगा तो सारे ही डोमेस्टिक के खिलाड़ी हैं, फिर भी इस प्रकार का परफॉर्मेंस देना बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। और जहां तक लगता है इंसाउल्लाह सबसे ज़्यादा ही विकेट निकालने वाले हैं और मोहम्मद रिजवान इन्हीं की टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा रन करने वाले हैं। इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर की अगर मैं आपको बात बताऊं तो देखो समीन गुल, अनवर अली, खुशदिल शाह का नाम मान सकते हो। देश में अब्बास आफरीदी, इंशाउल्लाह का नाम मानते हुए चलना। अब जो खिलाड़ी बेंच पे गए थे आप लोग इनका रिसेंट का स्कोर यहाँ से देखते हुए चलना। पिछले मुकाबले के बेस पे जो कि बॉलर अच्छी खासी ओवर डाल सकते हैं, अब्बास आफरीदी, इंशाउल्लाह, उस्मान मीर, उसके बाद शमीन गुल, अनवर अली। देखो पांच ही प्रॉपर बॉलर है। छठे विकल्प के तौर पे कभी कभार खुशदिल शाह भी बॉलिंग कर देते हैं। वैसे देखो पिछले मुकाबले में कैरन पोलार्ड भी बॉलिंग कर दिए थे दो ओवर और इन्हीं में दो ओवर में इनको दो विकेट मिला था, लेकिन इनके चांसेस कम है, ध्यान देना, ठीक है। बात करते हैं जब ये दोनों दोनों टीम आपस में खेलती है तब कौन से खिलाड़ी का टॉप परफॉर्मेंस आता है। तो डूसन का देखिएगा उनचास रन है, एक ही मुकाबले में उनचास की एवरेज है। एलेक्स हेल्स की तीस की एवरेज है, पांच मुकाबले एक सौ उनचास रन। कॉलिन मुनरो पांच मुकाबले एक सौ सत्रह तेईस की एवरेज है। फहीम अशरफ दस मुकाबले सतासी मात्र बाईस की एवरेज है। शादाब खान ग्यारह मुकाबले एक सौ पैंसठ इक्कीस की एवरेज है। आसिफ अली ग्यारह मुकाबले एक सौ पंद्रह उन्नीस की एवरेज है। स्क्रीनशॉट लेते रहना, काम आने वाला है। बॉलिंग से शादाब खान ग्यारह में ग्यारह विकेट, फहीम अशरफ दस में नौ विकेट, हसन अली आठ में पाँच विकेट, मोहम्मद वसीम पाँच में नौ विकेट, रुमान रईस चार में पाँच विकेट, टॉम कुरन एक में एक विकेट। बॉलिंग से देखिएगा, सॉरी मुल्तान की तरफ से बैटिंग से देखिएगा, डेविड मिलर एक ही मुकाबले खेलते हुए बावन रन किए थे, बावन का इसको मतलब एवरेज के साथ। पोलार्ड नौ मुकाबले दो सौ सैंतालीस इकतालीस का एवरेज है। रिजवान तेरह मुकाबले दो सौ चौरासी इकतालीस का एवरेज है। मसूद आठ मुकाबले एक सौ इक्यासी छब्बीस का एवरेज है। रैली रोसो तेरह मुकाबले एक सौ पंचानवे चौबीस का एवरेज है। बॉलिंग से उस्मा मीर आठ में नौ विकेट, आसिफ अली आठ में सात विकेट, अब्बास आफरीदी तीन में पाँच विकेट, मोहम्मद इलियास चार में पाँच विकेट, कार्लोस ब्रैथवेट चार में चार विकेट, समीन गुल तीन में चार विकेट, वहीं इंशाउल्लाह एक में दो विकेट। बात करते हैं जब ये वेन्यू पे खिलाड़ी खेलते हैं तब क्या कुछ करते हैं। रावलपिंडी पे एलेक्स हेल्स का सैंतीस का एवरेज है, चार मुकाबले एक सौ सैंतालीस रन। शादाब खान बारह मुकाबले दो सौ छियासी छियासी के छत्तीस का एवरेज है। मुनरू छः मुकाबले एक सौ तिरासी इकतीस का एवरेज है। शोएब मकसूद की बात करते हैं, छः मुकाबले एक सौ इकहत्तर अट्ठाईस का एवरेज है। वहीं आजम खान दस मुकाबले दो सौ सत्रह चौबीस की एवरेज है। आइए बॉलिंग से देख लेते हैं तो हसन अली बारह में चौदह विकेट है, रुमन रईस बारह में बारह विकेट, फहीम अशरफ दस में दस विकेट, शादाब खान बारह में छह विकेट, मोहम्मद वसीम पाँच में सॉरी चार में पाँच विकेट, अबरार अहमद एक ही मुकाबले खेलते हुए तीन विकेट निकाल गए थे। वहीं फजल हक फारूकी भी इसी वेन्यू पे तीन विकेट निकाल चुके थे।
बाकी टॉम कुरन एक में दो विकेट। मुल्तान के तरफ से यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो देखिएगा आसिफ अली बैटिंग से छः मुकाबले एक सौ चौदह अड़तीस का एवरेज है, रिजवान छः मुकाबले एक सौ तिरानवे बत्तीस का एवरेज है, खुशदिल शाह सात मुकाबले अंठानवे सोलह का एवरेज है। बॉलिंग से अमाद भट्ट सात में पाँच विकेट, आसिफ अली छः में दो विकेट, का, कार्लस ब्रैथवेट दो में दो विकेट, समीन गुल दो में दो विकेट। बाकी इस्लामाबाद यूनाइटेड के इनके ओवरऑल जितने खिलाड़ी हैं सबका रिकॉर्ड वगैरह लिखा हुआ है। वैसे देखो पीएसएल स्टार्ट हुए काफ़ी लंबा अरसा हो चुका है और अस्सी परसेंट मतलब अस्सी फीसदी मुकाबले खेले भी जा चुके हैं, तो रिसेंट स्कोर से काफ़ी कुछ अंदाज़ा लग जा रहा है रिसेंट फॉर्म से। बाकी आप चाहो तो देखते हुए चलना, अगर कोई खिलाड़ी न्यू खेलेगा तो मैं आफ्टर टॉस आप लोगों को बिल्कुल अपडेट कर दूंगा। पॉल स्ट्रेलिंग वगैरह कोई खेलता है तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। मुल्तान के तरफ से भी इनके ओवरऑल जितने खिलाड़ी हैं सबका रिकॉर्ड आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। बाकी की बातें हम लोग चल के एप्लीकेशन पे डिस्कस करते हैं। दोस्तों ये मैं आप लोगों को टीम चॉइस इलेवन के एप्लीकेशन पे बता रहा हूँ और सेम ड्रीम वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे अपनाना है अपने को। यहाँ पे देखो थोड़ा सा प्लेयर सिलेक्शन ओल्ड वाला ही, बाकी आप चिंता मत करो, मैं आप लोगों को आराम से बता दूंगा, एप्लीकेशन के बारे में भी बता दूंगा। देखो सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन में मोहम्मद रिजवान और गुरबाज को मैंने टीम में ट्राई किया because दोनों ही ओपनिंग आएंगे। रिजवान तो सी वी सी के भी प्रमुख दावेदार रहने वाले हैं। बाकी गुरबाज का थोड़ा सा फॉर्म देखा जाए तो अप डाउन हो रहा है, लेकिन हो सकता है अच्छे आज के मुकाबले में करते हैं क्योंकि आते ही इन्होंने हाफ सेंचुरी भी लगाया हुआ है, तो दोनों ही फिलहाल मेरी टीम में जगह बना ले रहे हैं। बैटिंग सेक्शन से देखिए बात करते हैं, Rilee Rossouw, Alex Hales, Colin Munro को मैंने टीम में ट्राई किया है। पोलार्ड का देखो, पोलार्ड और यहाँ पे डेविड मिलर का बैटिंग क्रम ज़्यादा फिक्स नहीं रहता। मुल्तान की टीम फर्स्ट बैट करे तो किसी एक को ट्राई कर सकते हो, कभी पोलार्ड चार नंबर पे आते हैं तो कभी किलर मिलर चार नंबर पे आते हैं, दोनों ही हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो इस वजह से इन लोगों का फिक्स नहीं रहता है। तो आप चाहो तो गुरबाज को ड्रॉप करके किसी एक को ले सकते हो। पोलार्ड देखो पिछले मुकाबले में बॉलिंग कर गए थे, लेकिन चांसेस इनका बहुत कम है because ये सातवें विकल्प के तौर पर खेल रहे हैं, ठीक है। मसूद का ऑप्शन है, ओपनिंग आएंगे, आप चाहो तो एज अ डिफरेंशियल इनको ट्राई करके चल सकते हो। बाकी यहाँ से आसिफ अली को जी एल में ही देखना और यहाँ से कोई खेलने वाला है नहीं। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, शादाब खान, फहीम अशरफ बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट है खुशदिल शाह को आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करके चल सकते हो, एक आध ओवर बॉलिंग कर सकते हो, बैटिंग क्रम बहुत नीचे है तो जी एल में ही देखना। अनवर अली मुल्तान की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप लोग चाहो तो इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। बॉलिंग से देखिएगा इंशाउल्लाह, उस्मान मीर और अब्बास आफरीदी, जिस प्रकार का इन लोगों का परफॉर्मेंस है हंड्रेड परसेंट टीम में जगह बना लेने चाहिए। बाकी यहाँ से फजल हक फारूकी को मैंने टीम में ट्राई किया। अब देखो काफ़ी हद तक ये मुकाबला टॉस के ऊपर भी डिपेंड करने वाला है, because देखा जाए ना तो दोनों टीमों की तरफ से बॉलिंग अच्छे खासे ऑप्शन खेल रहे हैं। आप देखो रूमन राइस, हसन अली, ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकते हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम अगर फर्स्ट बॉल करे तो हो सकता है मैं इन दोनों में से भी किसी एक को तो ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करके चल सकता हूँ। तो ये सब डिसीजन आप लोगों को आफ्टर टॉस ही मालूम चल पाएगा। बात करते हैं देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन फिलहाल के लिए मेरे शादाब खान रहने वाले हैं और वी सी के तौर पे यहाँ से रिजवान के साथ जा रहा हूँ, या तो फिर आप इसको रिवर्स कर सकते हो, रिजवान को कैप्टन करके वी सी आप शादाब खान को कर सकते हो। ऑप्शन की बात की जाए तो इंसाउल्लाह का भी ऑप्शन है, तो आप इनको भी बना सकते हो। तो ठीक है, फिलहाल के लिए देखो मैंने रिवर्स ही कर दिया है, जहां पे कैप्टन मैंने यहाँ पे मोहम्मद रिजवान को बना दिया है, वी सी के तौर पर शादाब खान के साथ जा रहा हूँ। ऑप्शन की बात की जाए इंसाउल्लाह का है, आप इनको बिल्कुल बना के चल सकते हो। बाकी ये एप्लीकेशन बहुत अच्छी है, अगर आप लोग साइन अप नहीं किए हो तो कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो कल जो मुकाबला खेला गया था, जैसे कि मैंने बताया बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ था और आज भी दो पीएसएल मुकाबले खेले जाएंगे। उम्मीद है कि आज भी अपनी अच्छी विनिंग हो। ऑलरेडी देखो ऑलमोस्ट पाँच सौ अस्सी लोग यहाँ पे आ चुके हैं अपने Cric eleven prediction family से। अगर आप इनका हिस्सा नहीं तो बहुत कुछ मिस कर सकते हो। साइन अप बोनस पाँच सौ रुपये मिल जाएगा, बहुत अच्छी बात है। Cric two five eight zero आप लोगों को Refferal code लगा लेना है। अब बोनस यहाँ पे आपका यूज़ भी होता है, पहले देखिएगा यहाँ पे आप लोगों का बोनस अच्छा खासा यूज़ होता है। उसके बाद देखो हेड टू हेड में मैं आप लोगों को पहले यहाँ पे ये दिखाता हूँ। एंट्री फी देखिएगा बावन सौ में आप लोग दस हज़ार की विनिंग कर सकते हो, जो कि सेम ड्रीम पे सत्तावन सौ पचास रहता है दस हज़ार की विनिंग के लिए। डिस्काउंट वगैरह आपको मिलते रहता है भाई, तो बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। एंट्री फी वगैरह इसलिए आप चार से पाँच सौ रुपये अपना सेव कर सकते हो। जैसे डब्ल्यू पी एल का मुकाबला हो रहा है, यहाँ पे आप लोगों के लिए फ्री गिववे भी है, तो आप लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में आप लोग वॉन कर सकते हो। उसके बाद पीएसएल का एक और मुकाबला जो जो दोपहर में खेला जाएगा, यहाँ पे भी आप लोगों के लिए hundred percent bonus usable contest already add है। आ जाना, एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, आफ्टर टॉस जो फाइनल टीम होगी आप लोगों को telegram पे ही बताऊंगा, तो यहाँ पे भी जुड़ना ना भूले। तो डिस्क्रिप्शन को चेक जरूर कर लीजिएगा। Cric two five eight zero इतना भी लिख करके आ सकते हो, स्कैनर को स्कैन करके आ सकते हो। At the rate Cric two five eight zero आप लोग लिख कर telegram पे किसी को मैसेज करोगे तो उसके बाद लिंक का भी काम करेगा। तो आने का बहुत सारे ऑप्शन है, आप आज जरूर जाना। चार नवंबर का पिन मैसेज जरूर चेक कर लिया करो आप लोग, आपको फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है। तो कोई भी बंदा अगर मेरे नाम से पेड टीम वगैरह देता है तो समझना आप लोग गलत जगह गए हो। तो उम्मीद है वीडियो भी पसंद आई, लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।